Hello friend, welcome to our YouTube channel math solution. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग simplification के सवाल को बनाना जानेंगे। तो कैसे बनता है ये सवाल, आइए इन सवाल को देखते हैं और सीखते हैं कि आखिर ये सवाल आपको आसान तरीके से कैसे बनेगा। तो सबसे पहले simplification को बनाने से पहले आपको bodmas का रूल जो है वो आना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप लोग मेरे वाला bodmas rule का वीडियो नहीं देखें तो पहले आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखें। खैर यहाँ पर भी मैं bodmas का शॉर्ट में रूल बता देता हूँ। तो bodmas का जैसे ही नाम है B O D M A S, उसी तरीका से उसका प्रक्रिया भी है। यानी बी से ब्रैकेट, तो ब्रैकेट का काम पहले होता है, उसके बाद ओ, ओ मतलब ऑफ होता है, ऑफ यानी का, का का काम उसके बाद, फिर उसी प्रकार से डी, डी मतलब डिवीज़न जिसका आ, मतलब भाग होता है, तो उसके बाद भाग, फिर एम से मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद आ, जोड़ और घटा, इस तरीका से होता है bodmas में। तो आइए हम लोग उसी रूल से इन सवाल को सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, तो भाग है, का है और भाग है और जोड़ भी है। तो इसमें सबसे पहले काम किसका होगा, तो वो का का होगा, क्योंकि bodmas में ओ पहले आता है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इसको पचहत्तर। का मीन्स होता है गुना, लेकिन ध्यान रखिए का मीन्स होता है गुना। अगर मैं यहाँ पर गुना लिख दूंगा तो बहुत लोग कहेगा कि पहले आप गुना का काम कर दिए हैं, भाग का काम नहीं किए हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर गुना नहीं लिख रहा हूँ, का ही लिख रहा हूँ, लेकिन मन में रखिए कि इसका मतलब होता है गुना। तो ऐसे अगर गुना होता है तो इस, अगर यहाँ पर गुना रहे तो ये पाँच से तो ये कट सकता है, तो पंद्रह पचे पचहत्तर हो जाएगा, ठीक। फिर है भाग, भाग का साइन हम लोग दे लेते हैं। फिर इसको आप कम से कम शॉर्टली कर सकते हैं, तो तीन एकम तीन दो पाँच, पाँच बटे तीन, या डायरेक्ट भी इसी तरीका से लिख सकते हैं। फिर है प्लस तीन, का मीन्स होता है एक तरह से गुना, तो एक तीन से तीन कट गया। फिर है भागा दस। अब अगला स्टेप में देखिए पंद्रह और तीन को गुना करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस। अभी हम लोग इस स्टेप को पहले लिख लेते हैं, भागा पाँच बटे तीन, फिर प्लस, उसके बाद देखिए ये तो कट गया लेकिन एक बचा है तो एक और भागा दस। अब इसको कैसे लिखेंगे वो समझिए। तो जैसे पैंतालीस है, पैंतालीस को लिखें, यहाँ भाग का साइन है, इसका मतलब नीचे होगा, ठीक, भाग का साइन है इसका मतलब नीचे होगा, तो पाँच बटे तीन, फिर प्लस है एक भागा दस, तो एक बटा दस। अब देखिए यहाँ पर बहुत लोगों को दिक्कत होता है, तो देखिए ऊपर से ये, ये ऊपर से इसको कटेगा तो पाँच नमा पैंतालीस हो गया। अब ये कटेगा तो ये ऐसे घूमेगा, तो घूमेगा तो नौ और तीन गुना हो जाएगा, तो नौ तिया हो जाएगा सत्ताईस।
प्लस एक बटे दस। ऐसे हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सत्ताईस के नीचे एक डाल लेना है। एक डाल लिए, अब इसका भिन्न का जोड़ हो जाएगा एक और दस का एलसीएम होता है दस और सत्ताईस दहे का दो सौ सत्तर और प्लस एक, तो ये हो जाएगा दो सौ इकहत्तर बटा दस। ये भी लिख सकते हैं या आप इसी को सत्ताईस पूर्णांक एक बटा दस भी लिख सकते हैं, तो दोनों ठीक है, आपका मन आप जिस तरीका से लिख सकते हैं। इस तरीका से simplification के सवाल बनते हैं। आइए इसमें एक और प्रश्न को हम लोग देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि चार बटा पाँच का एक पूर्णांक तीन बटे सात भागा दो बटे पाँच प्लस तीन बटे दो गुना चार बटे पाँच। तो इस तरीका से है। तो सबसे पहले का का काम होगा, तो का का काम होगा तो इस तरीका से लिखेंगे चार बटे पाँच का, और इसे हम लोग सरल रूप में कर लेंगे। तो सात एकम सात, तीन दस, दस बटा कितना, तो सात। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है, तो पहले आप लोग इसी का काम कर लें, नहीं तो बहुत लोग कंफ्यूजन में क्या करते हैं, वो भाग का काम कर लेते हैं। तो पाँच से पाँच दूनी दस, बस हो गया। अब लिखिए यहाँ पर भागा दो बटे पाँच प्लस तीन बटे दो और गुना चार बटे पाँच। अब यहाँ पर देखिए चार दूनी आठ, आठ बटे सात ये हो गया, और भागा है तो भागा का साइन दे दीजिए दो बटे पाँच, फिर प्लस दे दीजिए तीन बटे दो और गुना चार बटे पाँच। और आप लोग जानते होंगे कि जब भी भिन्न का भाग बनाते हैं तो उसे पहले भिन्न के गुना में बनाना पड़ता है, यानी आठ बटे सात ये भाग का साइन है तो यहाँ पर साइन दे देंगे गुना का और इसे पलट देंगे पाँच बटे दो, ठीक, प्लस तीन बटे दो गुना चार बटे पाँच, ये हो गया। अब आप लोग क्या करें, ये दोनों भिन्न के गुना में आ गया, अब इसे सरल कर लें, दो से दो चौके आठ, फिर दो से दो दूनी चार। अब ये दोनों को गुना कर देंगे, उसके बाद भिन्न का जोड़ बना देंगे। कैसे, तो चार पंचे, तो चार पंचे बीस बटे सात प्लस तीन दूनी छः, छः बटे पाँच। अब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ से इन दोनों का भिन्न का जोड़ बना लेना है। तो सात और पाँच का एलसीएम हो जाएगा पैंतीस, तो सात पचे पैंतीस तो बीस पंचे सौ प्लस पाँच सते तो छः सते बयालीस, तो इसको हो जाएगा एक सौ बयालीस बटे पैंतीस। तो यही इसका क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा। इस तरीका से अगर आप लोग simplification के सवाल को बनाते हैं, यानी bodmas के सवाल को बनाते हैं, तो आपको आसान तरीका से बन जाएगा। I hope कि आपको यह छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा और आप simplification के सवाल को देख पाए होंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।